आज के समय में बालों की समस्या से अधिकांस लोग जूज रहे हैं किसी को गंजापन हो रहा है, किसी के तूटते बाल है, किसी के दो मुहे, किसी के समय सफेद बाल हो रहे हैं और अंत में सेरियल्स में चानक के जो टीकी दिखाते हैं उतना सा बाल रह जाता है तो ऐसे में मैं recommend करूंगी Stamio का bringrage leaf powder यह बहुत ही अच्छा है मैं इसे दो महीने से इस्तेमाल कर रही हूँ और मेरी सासुमा bringrage oil बहुत टाइम से use कर रही है और उनका बहुत अच्छा बाल है जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यह मानती हूँ कुछ लोगों के बाल बल्शानुगत अच्छे होते हैं लेकिन कुछ लोगों को बाल की बहुत देखवाल करनी परती है जैसे कि मैं लेकिन मेरी सासुमा ने मेरे गिर्टे बालों को देख कर मुझे bringrage recommend किया वो भी अब इसे ही इस्तेमाल कर रही है और वो बोलती है कि बहुत अच्छा है यह इसका मतलब आपको मैं उनका experience भी share कर रही हूँ जो कि 65 प्लस है यह 50 ग्राम है और इसकी कीमत है 107 रुपे April 2021 में बना हुआ है आप इसे 24 मंथ तक यूज कर सकते हैं तो काफी लंबा समय मिल जाता है और quantity भी अच्छी है भ्रिंग राज बालों की चमक बनाए रखता है असमे बालों को सफेद होने से रोकता है बालों की अच्छी ग्रोथ के लिए यह बहुत ही अच्छा होता है इससे बाल घने होते हैं गंजेपन की सिकायत से बचाएगा यह आपको यह बहुत ही उसफुल है तो फिर आप अगर इससे परचेज करना चाहते हैं तो स्टैमियो के भीमराज लिफ पाउडर के लिए मैंने दिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल रखा है आपकिसी स्टोर से या फिर ऑंलाइन भी इसे परचेज कर सकते हैं इतना सारा इसका ऐसा कलर होता है आज मैं यहां पर इसका एक हेयर आयल बना कर दिखाऊंगी यह अपर यह ग्लास ले लिया है सबसे पहले इसमें एक चमच ब्रिंगराज पाउडर डालूंगे दो चमच ओलीव आइल डाल देंगे केस्टर ओयल डाल देंगे केस्टर ओयल और ऑलिव ओयल अगर आपके पास नहीं हो तो आप स्कीप कर सकते हैं अगर आप रेगुलर यूज करते हैं तो जरूर डाल लें यह 25 एमिल लगभग 4 टेबल स्पून नारियल तेल होगा मैं इसे भी मिला लूँगी अभी थोड़ा कमी रखती हूँ इसे हम अच्छे से मिला लेंगे यह तेल बन चुका है इस बॉटल को मैंने साफ कर लिया है आप ऐसा मार्केट से भी पर्चिस कर सकते हैं मैं इसमें इसे डाल दूँगी जो तेल बचा हुआ था उसे भी मैं इसमें डाल लूँगी और इसे अच्छे से मिला लेंगे इसे भी बॉटल में डाल दे इसे बंद करके रख ले जब भी बालों पर लगाना हो इसे ऐसे सेख कर ले जब जितनी जरूरत हो इसमें से निकाल ले सकल्प पर बालों के जर्में हमें अच्छे से तेल लगाना है ऐसे उंगलियों के पोर से जब पूरे सकल्प पर तेल लग जाए फिर इसे 5-7 मिनद तक उंगलियों के टिप से हलके हाथों से मसाज़ कर लेना है हफते में दो बार स्टार्टिंग में दो महीने फिर हफते में एक बार लगाए मिनिमम आधा गंटा मैक्सिमम एक रात रखना काफी है उसके बाद आप अपने बाल सैंपू कर ले वाश कर ले मैं इसे एक महीने से इस्तेमाल कर रही हूँ मुझे थोड़ा फर्क दिख रहा है बाल गिरना कम हुआ है इसलिए मैं आप सभी के लिए इसे रेकमेंट कर रही हूँ ब्रिंग राज बालों की चमक बनाए रखता है आसमय बालों को सफेध होने से रोकता है बालों की अच्छी क्रोथ होती है इससे बाल घने होते हैं गंजेपन की सिकायत से भी बचाता है ये मेरे साथ साथ मम्मी भी इस पाउडर को यूज कर रही है और उनके बाल तो अच्छे हैं और भी अच्छे हो जाएंगे तो फिर मिलती हूँ next Monday नए वीडियो के साथ तो नए वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर ले और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले हाँ और मेरा ये वीडियो लाइक और सेर जरूर करें ब्रिंग्राज पाउडर कैसा लगा ये ब्रिंग्राज ओयल आपको बहुत अच्छा लगेगा आप अपना एक्सपिरियंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में सेर कर सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो